हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है एक और नए वीडियो में। और आज हम बात करेंगे यूरोपियन यूनियन में एक बेहतरीन कंट्री, सबसे अमीर कहे जाने वाले कंट्री, सबसे ज़्यादा सैलरी देने वाला कंट्री है luxembourg. और luxembourg में जो वैकेंसीज अभी आया हुआ है, जो नंबर्स ऑफ वैकेंसीज का हैं या फिर सैलरी इनकम जो भी आप कह सकते हैं, उसके बारे में डिटेल्स में बात करेंगे। अगर आप भी एक जॉब सीकर्स हैं, आपका भी सपना है luxembourg में जाके जॉब्स करने का, तो आज का इस वीडियो को आखिरी तक जरूर देखें, क्योंकि आज मैं बहुत सारे पोजीशंस, सैलरी और नंबर्स ऑफ वैकेंसीज बताने वाला हूं। शायद आपने थंबनेल में देख ही लिया होगा, फिर भी अगर आप वीडियो को पूरा देखते हैं तो आपको डिटेल्स में जानकारी मिलेगी कि सच में कितना वैकेंसीज है और कितना सैलरी आपको मिलने वाली है, ताकि आप भी जा करके वहां पर पैसा कमा सकें और अपना जिंदगी को एक नया आयाम दे सकें। तो आप मेरे साथ बने रहें वीडियो के आखिरी तक। और अगर आपको भी लगता है कि आपका प्रोफाइल इसमें शॉर्टलिस्ट हो सकता है तो फिर आप डिसीजन ले सकते हैं आपको क्या करना है। स्क्रीन पर लेकर दिखाऊंगा कि क्या-क्या वैकेंसीज अभी अवेलेबल है ताकि आपको समझ में आए। तो दोस्तों, जो सबसे पहला पोजीशंस आपको देखने को मिल रहा होगा क्लीनर। क्लीनर का जॉब 50 वैकेंसीज हैं, 50 क्वांटिटी जो है 50 वैकेंसीज है और सैलरी है 1800 यूरो से लेकर के 2500 यूरो प्लस ओवर टाइम है। जो दूसरा वैकेंसी है हेल्पर, हेल्पर का वैकेंसीज है 50, ठीक है, 50 वैकेंसीज है और इसका जो सैलरी है दोस्तों 1800 यूरो से लेकर के 2500 यूरो प्लस ओटी। तीसरा वैकेंसीज है फूड पैकिंग, फूड पैकिंग का वैकेंसीज है 25 और इसका जो, अ, सैलरी है दोस्तों 1800 से लेकर के 2500 यूरो प्लस ओटी। जो 4 नंबर वैकेंसी जो है हाउस कीपिंग, अब ये अटेंडेंट है, हाउस कीपिंग क्लीनर है या हाउस कीपिंग क्या है पता नहीं, हाउस कीपिंग वैकेंसीज है 50 और, अ, सैलरी है दोस्तों 1800 से 2500 यूरो प्लस ओटी। जो नेक्स्ट वैकेंसी है सुपरवाइजर, अब किस चीज़ का सुपरवाइजर है मैं आपको आगे बताऊंगा, ठीक है। सुपरवाइजर 10 वैकेंसीज है और, अ, इसका जो सैलरी है 1800 से लेके 2500 यूरो प्लस ओटी। छठवां नंबर जो वैकेंसीज है कंप्यूटर ऑपरेटर, जिसका वैकेंसीज है 10 और 1800 से लेके 2500 यूरो इसका सैलरी प्लस ओटी है। स्टोर कीपर 15 वैकेंसीज हैं, जिसका सैलरी है 1800 यूरो से लेकर के 2500 यूरो प्लस ओटी। वेटर 20 वैकेंसीज हैं, salary start from 1800 to 2500 plus OT. Next है सिक्योरिटी गार्ड, 25 वैकेंसीज हैं, 1800 से लेकर 2500, अ, इसका भी सैलरी है यूरो प्लस ओटी। जो 10वां नंबर वैकेंसीज है अकाउंटेंट, अकाउंटेंट का दोस्तों 10 वैकेंसीज हैं ठीक है, इसका सैलरी जो है 1800 से लेके 2500 यूरो प्लस ओटी है। 11 नंबर में फ्रंट ऑफिस एग्जीक्यूटिव, इसमें भी 10 वैकेंसीज हैं और 1800 से लेकर 2500 यूरो सैलरी है प्लस ओटी है। और लास्ट में है कस्टमर सर्विसेज, इसका 15 वैकेंसीज हैं और 1800 से लेकर के 2500 यूरो सैलरी है। तो लगभग बता दूं, चाहे सुपरवाइजर हो, चाहे वेटर हो, चाहे स्टोर कीपर हो, चाहे क्लीनर हो, चाहे हेल्पर हो, चाहे फूड पैकिंग हो, चाहे वो फ्रंट ऑफिस एग्जीक्यूटिव हो, हर किसी का जो सैलरी है वो 1800 यूरो से लेकर 2500 यूरो सैलरी है। ठीक है, अब ये है दोस्तों वैकेंसीज। अब आगे हम इसको फैक्ट चेक करते हैं। ठीक है, ये जो वैकेंसीज है इसे आज ही मुझे एक मेरा व्यूअर ने भेजा है, उन्हें कोई कंसल्टेंट वाला ने भेजा है वैकेंसीज। ठीक है, अब मैं आपको बता दूं luxembourg में जॉब के लिए इनको कहा गया और ये सारा वैकेंसीज है। तो आपको कैसे पता करना है भाई ये जो वैकेंसीज है ये रियल है या फेक है, आपको ध्यान देना है। कभी भी कोई भी कंपनी दोस्तों एक साथ यूरोपियन कंट्री में 50-100 वैकेंसीज नहीं देता है, कोई भी कंपनी हो। अगर वो कंपनी शुरुआत कर रही हो तो बात अलग है, ठीक है। वैसे कोई भी कंपनी 50, 100, 70, 60 वाला वैकेंसीज कोई नहीं देता है। पहले बात आपको ध्यान रखना है। कभी भी अगर वेटर का वैकेंसीज हैं तो 2 या 3 या 4 इतने ही वैकेंसीज आएगा, 15-20 वैकेंसीज नहीं आता है। अगर एक कैटरिंग कंपनी है तभी जाके 15-20 आ सकता है, उतना भी नहीं आता है, ठीक है। या फिर कोई कंपनी नया शुरुआत कर रही होगी, कैटरिंग कंपनी या कोई बड़ा होटल, तो वहां पर ज़्यादा वैकेंसीज रहेगा। तो पहले बात तो दोस्तों इसमें आप समझ जाइए कि इतना वैकेंसी कहीं भी नहीं आता है। तो ये अगर वैकेंसी आपके पास आया है तो इसमें ध्यान मत दीजिएगा, नहीं तो आपका पैसा डूबने वाला है। दूसरा हेल्पर, हेल्पर भी 50 वैकेंसी, इतना वैकेंसीज नहीं आता है, ठीक है। लेकिन हाँ जॉब मिल सकता है जो cleaner, helper, food packing, housekeeping. Supervisor directly job नहीं मिलता है, ठीक है। क्लीनर मिल सकता है, हेल्पर मिल सकता है, फूड पैकिंग मिल सकता है, हाउस कीपिंग मिल सकता है, लेकिन सुपरवाइजर, लेकिन सुपरवाइजर इसमें कोई स्पेसिफिक नहीं है कि क्या सुपरवाइजर है, ठीक है। वेयर हाउस सुपरवाइजर है कि फ्रंट ऑफिस सुपरवाइजर है, हाउस कीपिंग सुपरवाइजर है, एफ एन बी सुपरवाइजर है, सिक्योरिटी का सुपरवाइजर है, कोई सुपरवाइजर मेंशन नहीं है, सिर्फ सुपरवाइजर लिखा हुआ है। और इसका भी सैलरी 1800 है, यानी कि एसोसिएट के भी 1800 सैलरी और सुपरवाइजर के भी 1800 सैलरी, आप समझ सकते हैं। दूसरा, कभी भी इंडिया से सुपरवाइजर वो लोग एक्सेप्ट ही नहीं करते हैं, क्योंकि वहाँ पर मल्टीकल्चरल लोग काम करते हैं और जब इंडिया से कोई सुपरवाइजर जाते हैं हैंडल नहीं कर पाता है, इसलिए लेते ही नहीं है। कंप्यूटर ऑपरेटर, कंप्यूटर ऑपरेटर को इंडिया से हायर ही नहीं करते हैं, कंप्यूटर ऑपरेटिंग के लिए वो लोकल लोग ही हायर करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट, स्टोर कीपर, ये जॉब मिल सकता है, ठीक है, ये हो सकता है, इतना वैकेंसी आ सकता है। वेटर का 20, मैंने पहले बता दिया, वेटर का 20-25 वैकेंसीज कभी नहीं आता है। अगर वैकेंसीज आएगा भी तो कम से कम 10, 12, 5, 4, 3 इस प्रकार का वैकेंसीज आता है।
सिक्योरिटी गार्ड 25 वैकेंसीज, हो सकता है सिक्योरिटी गार्ड कितना आता है, लेकिन इंडिया से सिक्योरिटी गार्ड लेते ही नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट अकाउंटेंट, अकाउंटेंट तो इंडिया का प्रोफाइल कोई टच भी नहीं करता है, अकाउंटेंट में इंडियन को लेते ही नहीं है। हाँ, अगर आप ऑलरेडी यूरोप में काम कर रहे हो, ठीक है, यूरोप में कुछ एक्सपीरियंस आपका है 4-5 साल का, आपके पास ब्लू कार्ड है या फिर आप वहाँ पर रेसिडेंस कार्ड है, ठीक है, लेकिन पीआर परमानेंट रेसिडेंस कार्ड है, या फिर वहाँ का पासपोर्ट होल्डर हैं आप और इंडियन हैं, तब आपका प्रोफाइल को एक्सेप्ट कर सकते हैं एज एन अकाउंटेंट, नहीं तो नहीं लेते हैं। Front office executive, front office executive के लिए इंडियंस को प्रीफर ही नहीं करते कोई भी यूरोपियन कंट्री, ठीक है, वो लोकल को ही हायर करते हैं। अगर आप इंडियन भी हैं तब भी आपको वहाँ जॉब नहीं मिलेगा, आपके पास पीआर भी रहने दो। फ्रंट ऑफिस की बात कर रहा हूँ मैं, फ्रंट ऑफिस के लिए लोकल ही जॉब में लेते हैं, ठीक। कस्टमर सर्विसेज, कस्टमर सर्विस में दोस्तों वहाँ का लोकल लैंग्वेज जानना बहुत जरूरी है, तभी जाके लेते हैं। तो आप समझ सकते हैं मैंने जो रिसर्च किया है, ये जो जॉब आपको अगर आया होगा, ठीक है, मैंने आ, स्क्रीन पर दिया हुआ है, अगर ऐसे जॉब आपके पास आता है दोस्तों तो इसमें बिल्कुल भी ट्रस्ट मत कीजिएगा, ये रियल वैकेंसीज नहीं है, ये आपको ट्रैप करने के लिए वैकेंसीज दिया गया है, इतना वैकेंसीज कभी नहीं आता है, ठीक है। तो इसका आपको ध्यान रखना है। अगर आप एक जॉब सीकर्स हैं, अगर आपको बचना है तो प्लीज़ ऐसे ऐसे वैकेंसीज पे ध्यान बिल्कुल मत दीजिएगा, वरना आपका पैसा जा सकता है, ठीक है, समझ गए। अभी मैं भी काम करता हूँ luxembourg का, लेकिन इतना आसानी से यहाँ का वीज़ा नहीं मिलता है। अब तक इतना कोशिश करने के बाद मेरा सिर्फ दो ही कैंडिडेट का अभी तक सिलेक्शन हुआ है, वो लोग गए हैं। लेकिन फिलहाल मैं बता दूं आपको, अगर आपको luxembourg जाने का सपना है तो आप कोई दूसरा कंट्री में जा दोस्तों पहले, लाइक अब कोई भी कंट्री में जा सकते हैं, माल्टा है, क्रोएशिया है, लिथुआनिया है, स्लोवाकिया है, ठीक है, ग्रीस है, तो इससे कोई भी कंट्री आप चले जाइए, वहां जा कर के एक आध साल काम करने के बाद अगर आप वहां पर जाके इंटरव्यूज देते हैं और इंटरव्यू में अगर आप क्लियर कर सकते हैं तो जाना चाहिए। वैसे luxembourg हो या लिथुआनिया हो या क्रोएशिया हो, मेरे हिसाब से कहीं पर कोई डिफरेंस नहीं है। आपको बता दूं ये सिर्फ हाइप है यूट्यूब में जो चल रहा है, हर जगह जो सैलरी, इनकम, सेविंग्स हर जगह सेम होगा आपको। हो सकता है 100-200 यूरो इधर उधर हो सकता है। या दूसरी बात यह है कि अगर आप बहुत ज़्यादा मेहनती हैं, अगर आप बहुत ज़्यादा ओवर टाइम कर सकते हैं तो आप बहुत पैसा बचा सकते हैं, चाहे आप कोई भी कंट्री में चले जाइए, यूरोप का जो शेंजन में आता है। बाकी आपकी मर्जी है, आपको क्या समझ में आया आज के इस वीडियो से कमेंट्स में ज़रूर बताना। और अगर आप भी एक जॉब सीकर्स हैं, आप भी यूरोप जाना चाहते हैं तो नीचे कमेंट में जरूर बताना कि आप कौन सा कंट्री जाना पसंद करेंगे। तो आज के बस इतना ही, मैं अशोक कुमार साहू करियर कोच आपसे विदा लेता हूं आज के इस वीडियो से। मिलते हैं इसी तरह का एक और नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आप रखें अपना ख्याल और मुझे दे इजाजत। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।